हेलो डियर फ्रेंड्स, बच्चों कैसे हैं आप लोग? बच्चों उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे से होंगे। बच्चों once again you all are welcome to your own Score Chemistry app. दोस्तों आज हम लोग Metallurgy चैप्टर में एक बहुत ही छोटी सी बट इंपॉर्टेंट चीज को सिखाने के लिए आपके पास आए हैं। बच्चों वो चीज है Ellingham Diagram. देखिए Ellingham Diagram Metallurgy में एनसीईआरटी में गिवन एक डायग्राम है। इस डायग्राम का इस्तेमाल Metallurgy में इस चीज को पता करने के लिए होता है कि एक पर्टिकुलर ओर को किस Reducing Agent के द्वारा और किस टेम्परेचर पे अच्छे से रिड्यूस कर सकते हैं। I repeat my statement, Ellingham Diagram का इसलिए इस्तेमाल किया जाता है, Ellingham Diagram का यूज होता है कि इसके द्वारा हम ये पता कर सकते हैं कि किसी पर्टिकुलर ओर में मेटल को रिड्यूस करने के लिए, क्योंकि ओर में मेटल ऑक्सीजन या सल्फर के साथ कंबाइंड फॉर्म में होता है, सो किसी पर्टिकुलर ओर को रिड्यूस करने के लिए कौन सा Reducing Agent सही है, काम करेगा और वो किस टेम्परेचर पे मोस्ट इफेक्टिव होगा, ये चीज हमको Ellingham Diagram से पता चलती है। ठीक है, अब देखिए Ellingham Diagram होता क्या है, कैसे काम करता है, क्या उसमें दिया होता है, उसके बारे में देखिए डिटेल में आते हैं। देखिए Ellingham Diagram एक डायग्राम होता है जिसमें कि वाई एक्सिस पे बच्चों डेल्टा जी और एक्स एक्सिस पे बच्चों टेम्परेचर गिवन होता है। सो ये डेल्टा जी वर्सेस टेम्परेचर का ग्राफ होता है। क्योंकि यहाँ पे जो डेल्टा जी होती है वो नेगेटिव वैल्यूज में होती है, तो इसीलिए ये जो ग्राफ होता है out of four quadrants second quadrant पे लाई करता है। आपको बच्चों मैथ्स में पता है इस क्वाड्रेंट में वाई एक्सिस नेगेटिव है, सो इस क्वाड्रेंट में डेल्टा जी नेगेटिव होगा और टेम्परेचर यहाँ पे पॉजिटिव है। सो Ellingham Diagram जो हमको गिवन होते हैं बच्चों इस क्वाड्रेंट में गिवन होते हैं। इस क्वाड्रेंट में बच्चों Ellingham Diagram हमको गिवन होते हैं, कुछ कुछ इस तरह से होते हैं। ठीक है, डेल्टा जी वर्सेस टेम्परेचर के ग्राफ होते हैं। अब देखिए Ellingham Diagram का फंडा क्या है, इस पे आते हैं। देखिए थर्मोडायनेमिक्स हमको सिखाती है दोस्तों, देखिए थर्मोडायनेमिक्स हमको सिखाती है कि कोई भी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस कब होगी। कोई भी रिएक्शन स्पॉन्टेनियस तब होगी जब उस रिएक्शन से संबंधित डेल्टा जी नेगेटिव होगा। So according to thermodynamics reaction will be spontaneous, reaction will be spontaneous if delta G reaction is less than zero. अगर रिएक्शन से संबंधित बच्चों delta G less than zero है तो बच्चों वो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी। अब देखिए दोस्तों इस चीज को हम लोग अप्लाई करते हैं। ठीक है, लेट से दोस्तों बच्चों लेट से हमारे पास एक और है एमओ। ठीक है, लेट से दोस्तों हमारे पास एक और है एमओ।
और हम इस ओर एमओ को दो Reducing Agent के साथ रिड्यूस करना चाहते हैं। हम टेस्ट करना चाहते हैं कि हमारे पास दो Reducing Agent है और उनमें से कौन सा Reducing Agent अच्छे से काम करेगा। So one reducing agent is X and another reducing agent is Y. हम जानना चाहते हैं कि हमारे ओर एमओ को इनमें से कौन सा Reducing Agent अच्छे से रिड्यूस कर सकता है। अब देखिए Reducing Agent का काम क्या होता है। Reducing Agent खुद ऑक्सीडाइज होगा, एक्स खुद ऑक्सीडाइज होगा एक्सो में और हमारे ओर एमओ को एम में रिड्यूस कर देगा। सो, अगर दोस्तों, अगर दोस्तों इस रिएक्शन में, अगर दोस्तों इस रिएक्शन में जहां पर कि हम देख रहे हैं कि हमारा ओर एमओ रिड्यूस हो रहा है और हमारा Reducing Agent ऑक्सीडाइज हो रहा है, बच्चों अगर इस रिएक्शन का टोटल डेल्टा जी, अगर इस रिएक्शन का बच्चों ओवरऑल डेल्टा जी नेगेटिव है तो ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी, हमारा Reducing Agent एक्स काम करेगा। लेकिन अगर दोस्तों मान लीजिए सीन कुछ ऐसा बनता है, अगर दोस्तों मान लीजिए सीन कुछ ऐसा बनता है कि हमारी रिएक्शन का डेल्टा जी, कौन सी रिएक्शन का, जिसमें हमारा ओर एम रिड्यूस हो रहा है और Reducing Agent ऑक्सीडाइज हो रहा है, उस रिएक्शन का डेल्टा जी पॉजिटिव है, तो ऐसे केस में हमारा Reducing Agent काम नहीं करेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये चीज हमारी डेल्टा जी का फंडा होता है, ये हमने क्लास 11 थर्मोडायनेमिक्स में सीखी हुई है। ठीक है, अब देखिए दोस्तों ये जो वैल्यू है ना डेल्टा जी माइनस टू हंड्रेड, ये माइनस टू हंड्रेड को देख के हमें पता चल जाएगा रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है। ये डेल्टा जी प्लस फिफ्टी देख के पता चल जाएगा नॉन स्पॉन्टेनियस है, नॉन स्पॉन्टेनियस, और यहाँ पर स्पॉन्टेनियस। सो बेटा सारा खेल है कि अगर आपको डेल्टा जी पता चल जाए रिएक्शन का तो पता चल जाएगा रिएक्शन होएगी या नहीं होगी। अब सवाल ये आता है ये डेल्टा जी निकालें कैसे। दोस्तों यही डेल्टा जी को कैलकुलेट कराने का काम है Ellingham Diagram का। ये जो वैल्यू आई ना माइनस टू हंड्रेड, ये माइनस टू हंड्रेड कैसे आई? Ellingham Diagram से आई। कैसे आई बताता हूं आपको। देखिए दोस्तों सीन ये होता है, Ellingham Diagram में हमको अलग अलग Elements के, बच्चों Ellingham Diagram में ध्यान से सुनना, इन Ellingham Diagram हमको अलग अलग Elements का, in Ellingham Diagram we have given, we have given delta G corresponding, we have given delta G corresponding to oxidation of various element.
मेरे प्यारे बच्चों, Ellingham Diagram में वेरियस Element के ऑक्सीडेशन का डेल्टा जी दिया होता है। जैसे कि Element M के ऑक्सीडेशन का डेल्टा जी Ellingham Diagram में देख करके मिल जाएगा। जैसे लॉग टेबल में आप देख करके वैल्यू निकालते हो ना, ऐसे Ellingham Diagram में हम वैल्यू देख करके डेल्टा जी निकालते हैं। एक्स का ऑक्सीडेशन का है, वाई का ऑक्सीडेशन का है, ये सब। तो ये सब वैल्यूज बेटा हम लोग Ellingham Diagram में देख के निकालते हैं। अब देखिए बच्चों, अगर हमको ये तीन वैल्यूज दी हुई हैं तो हम इनकी मदद से अपने रिडक्शन रिएक्शन की ओवरऑल डेल्टा जी कैसे निकालेंगे आपको बताता हूँ। अगर हमको ये तीन रिएक्शन दी हुई है तो इनकी मदद से हम ओवरऑल ये जान सकते हैं कि हमारे और एमओ को एक्स रिड्यूस करेगा या नहीं करेगा, वाई रिड्यूस करेगा या नहीं करेगा। ये वैल्यूज बेटा कहाँ से आती है? Ellingham Diagram से आती है। अब इन वैल्यूज को यूज कैसे करेंगे ये आपको बताता हूँ। दोस्तों देखिए, पहली रिएक्शन हमारी, बच्चों देखिए पहली रिएक्शन हमारी कि हमारे और एमओ को हमारा Element एक्स रिड्यूस करेगा या नहीं करेगा, इसको चलिए निकालते हैं। सो बच्चों देखिए, Ellingham Diagram से हमको इस रिएक्शन का डेल्टा जी पता है, Ellingham Diagram से हमको इस रिएक्शन का डेल्टा जी पता है। ये दोनों वैल्यूज देखिए माइनस हंड्रेड और माइनस थ्री हंड्रेड दी हुई थी, माइनस हंड्रेड माइनस थ्री हंड्रेड दी हुई थी। अब दोस्तों समझिएगा, हमें अपने मेटल, हमें अपने मेटल को रिड्यूस करना है। यहां पर क्या है, हमारा मेटल ऑक्सीडाइज हो रहा है। सो अगर ऑक्सीडेशन का डेल्टा जी ये है तो इसकी रिवर्स रिएक्शन जिसमें एम रिड्यूस होगा उसका डेल्टा जी प्लस हंड्रेड हो जाएगा, क्योंकि delta G is a state function. A से बी का डेल्टा जी प्लस पचास है तो बी से ए का डेल्टा जी माइनस पचास होगा, ये हम जानते हैं। सो बच्चों इस रिएक्शन का डेल्टा जी अगर इतना है तो इसकी रिवर्स रिएक्शन का डेल्टा जी ये होगा। अब अगर हम इन दोनों रिएक्शन को ऐड कर दें, अगर हम इन दोनों रिएक्शन को ऐड कर दें तो O2 O2 cut जाएगा और ये रिएक्शन आएगी और इसका डेल्टा जी क्या होगा, दोनों का ऐड करके माइनस टू हंड्रेड होगा। अब चूंकि ये डेल्टा जी माइनस टू हंड्रेड है, सो दैट मीन्स ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है। X can reduce, X can reduce ore MO, X can reduce ore MO, X हमारा और एमओ को रिड्यूस कर देगा। ठीक है। अब बच्चों इसी तरीके से सीन देखिए दूसरे रिएक्शन का है। दूसरे रिएक्शन में हम ये चेक कर रहे हैं कि हमारे और एमओ को वाई रिड्यूस करेगा या नहीं करेगा। देखिए हमको Ellingham Diagram में एम के ऑक्सीडेशन का डेल्टा जी दिया है, वाई के ऑक्सीडेशन का डेल्टा जी दिया है। ये वैल्यूज तुमको Ellingham Diagram में मिल गई हैं।
अब बच्चों अगर हम चाहते हैं कि हमारा और एमओ रिड्यूस हो जाए तो हमें इसकी रिवर्स रिएक्शन चाहिए। एम से एमओ का डेल्टा जी इतना है तो रिवर्स रिएक्शन का डेल्टा जी इतना होगा। अब अगर ये रिएक्शन का डेल्टा जी है और इस रिएक्शन का डेल्टा जी है, हम अगर इन दोनों रिएक्शन को ऐड कर दें तो बच्चों दोनों रिएक्शन को ऐड करके हमें ये रिएक्शन मिलेगी और इस रिएक्शन का डेल्टा जी प्लस फिफ्टी है। चूंकि इस रिएक्शन का डेल्टा जी पॉजिटिव है बच्चों, चूंकि इस रिएक्शन का डेल्टा जी पॉजिटिव है तो दैट्स वाई बच्चों ये रिएक्शन हमारी नॉन स्पॉन्टेनियस होगी। सो वी विल से कि ore MO, ore MO can not be, can not be reduced by, ore MO can not be reduced by reducing agent, ore MO can not be reduced by reducing agent Y. हमारे और एमओ को Y रिड्यूस नहीं कर सकता है। सो बेटा ये सारा का सारा फंडा होता है Ellingham Diagram का। अब देखिए इसका इंटरप्रिटेशन, Ellingham Diagram को जल्दी जल्दी कैसे अप्लाई करना है ये भी सिखाते हैं। सो देखिए Ellingham Diagram हमको वेरियस रिएक्शन का डेल्टा जी देता है। अब देखिए Ellingham Diagram में अलग अलग रिएक्शन के डेल्टा जी दिए होते हैं। हर केस में आपको बताया क्या दिया होता है, Element के ऑक्सीडेशन का डेल्टा जी दिया होता है, ठीक है। अब देखिए हमारे केस में बच्चों, देखिए हमारे केस में हमको तीन रिएक्शन के डेल्टा जी दिए हुए थे। हमारे केस में हमको बच्चों तीन रिएक्शन के डेल्टा जी दिए हुए थे, ठीक है दोस्तों, ये तीन रिएक्शन के डेल्टा जी दिए हुए थे। इनमें बच्चों सबसे कम वैल्यू किसकी है, माइनस तीन सौ वाले की है, और सबसे ज्यादा वैल्यू किसकी है, वाई वाले की है। जो वैल्यू कम है वो ग्राफ में नीचे होगी और जो वैल्यू ज्यादा है वो बच्चों ग्राफ में ऊपर होगी। सो एक्स होगा नीचे, वाई होगा ऊपर और एम होगा बीच में। सो इनको अगर हम प्लॉट करेंगे तो हमें कुछ ऐसे आएगा। Ellingham Diagram में एक्स वाली रिएक्शन का ग्राफ नीचे होगा और वाई वाली रिएक्शन का ग्राफ ऊपर होगा और एम वाला बीच में होगा। अब देखिए दोस्तों हमने रिजल्ट क्या निकाला था। दोस्तों देखिए हमने रिजल्ट क्या निकाला था कि और एमओ को वाई रिड्यूस नहीं करेगा और X can reduce ore MO, ठीक है। हमने जो बच्चों रिड्यूस, हमने जो रिजल्ट निकाला था क्या निकाला था कि ore MO can be reduced by X, X and not by bye bye. तो बेटा इसी चीज को, बेटा इसी चीज को बहुत ही सिंपल लफ्जों में, बहुत ही साफ साफ लफ्जों में, बहुत ही आसान भाषा में दोस्तों अगर मैं बताऊं तो बच्चों प्लीज इस चीज को एकदम कॉपी में बड़ा बड़ा लिख लो कि Ellingham Diagram को देख करके हम ये बोल सकते हैं कि वो Element बच्चों, वो Element या वो सब्सटेंस जो Ellingham Diagram में नीचे है, बच्चों वो सब्सटेंस जो Ellingham Diagram में नीचे है, कौन नीचे है? एक्स। बच्चों वो सब्सटेंस जो Ellingham Diagram में नीचे है वो ऊपर वाले सब्सटेंस को रिड्यूस कर सकता है। यस मेरे बच्चों, इस चीज को लिख लो कि Ellingham Diagram में वो बंदा, वो Element जो नीचे होता है वो ऊपर वाले बंदे को रिड्यूस कर सकता है। सो that means हमारा एक्स, हमारा Reducing Agent X MO को रिड्यूस कर सकता है। हमारा Element एक्स ऊपर वाले बंदे एमओ को रिड्यूस कर सकता है। सो एक्स एमओ को भी रिड्यूस कर सकता है और अगर जरूरत पड़े तो एक्स वाईओ को भी रिड्यूस कर सकता है। सो जो बंदे नीचे होते हैं वो ऊपर वाले बंदों को रिड्यूस कर लेते हैं। सो हम इस ग्राफ को सीधे सीधे देखें, बिना अकल लगाए ये बोल सकते हैं कि X can easily reduce MO but Y can not reduce MO, क्योंकि वाई ऊपर है। यही तो फंडा होता है Ellingham Diagram का, इससे ज्यादा कुछ होता ही नहीं है। बस इसी चीज को बेटा आपने अच्छे से समझना और पकड़ना है कि Ellingham Diagram में वो सब्सटेंस या वो Element जो नीचे होता है वो ऊपर वाले कंपाउंड को रिड्यूस कर देता है। एज सिंपल एज दैट. ठीक है, अब चलिए आपको Ellingham Diagram असलियत में दिखाते हैं और उसके कुछ एप्लीकेशन भी बताते हैं। अब दोस्तों देखिए, हमारे पास ये एक Ellingham Diagram की बच्चों फिगर है जो मैंने इंटरनेट से बच्चों काफी खोज करके अच्छे अच्छे फिगर्स बच्चों में निकाल के लाया हूँ। Ellingham Diagram के बच्चों छोटे छोटे पार्ट्स बच्चों ढूंढ करके लाया हूँ, सो that आप उसको अच्छे से बिना हौच पौच के बच्चों समझ सकें। सो देखिए दोस्तों, Ellingham Diagram के बच्चों तीन लाइनें हम लेकर के आए हैं, जिसमें जिंक ऑक्सीडाइज हो रहा है, एक में सिलिकॉन ऑक्सीडाइज हो रहा है, एक में बच्चों मैग्नीशियम ऑक्सीडाइज हो रहा है। बच्चों जो बंदा नीचे है बेटा, जो बंदा नीचे है वो ऊपर वाले को रिड्यूस कर सकता है। दैट मीन्स बच्चों मैग्नीशियम, बच्चों दैट मीन्स जो मैग्नीशियम है, जो मैग्नीशियम है जो कि एक एस ब्लॉक Element है, and we all know that S block elements are very good reducing agent. So बेटा magnesium is a very very strong reducing agent क्योंकि इसका ग्राफ नीचे है, and it can easily reduce zinc and it can easily reduce silica. लेकिन ये रिडक्शन कब तक होगा? जब तक कि मैग्नीशियम का ग्राफ नीचे है। So that means we can see that there is some point, यहाँ पे बच्चों, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इस पॉइंट के लेफ्ट में, मतलब कि बेटा 3500 केल्विन के लेफ्ट में, 3500 केल्विन से नीचे हम ये बोल सकते हैं कि मैग्नीशियम कैन रिड्यूस जिंक। 3500 केल्विन के नीचे we can see that magnesium can reduce zinc. ठीक है, लेकिन 3500 के ऊपर क्या होगा? मैग्नीशियम ऊपर जाएगा और जिंक नीचे आएगा। तो बच्चों अब मैग्नीशियम can not reduce zinc. So अब मैग्नीशियम जिंक को रिड्यूस नहीं करेगा, लेकिन 3500 के पहले रूम टेम्परेचर नॉर्मल कंडीशन पे magnesium can easily reduce zinc. Same चीज happen for silicon as well. Magnesium can also reduce silica SiO2 below this 2500 kelvin temperature से पहले। ठीक है, ये दोस्तों यहाँ पे पढ़ना रहता है। देखिए अब हम लोग इसी तरीके से इस Ellingham Diagram का इस्तेमाल आयरन की Metallurgy को भी समझने के लिए कर सकते हैं। दोस्तों हमने पढ़ा हुआ है कि आयरन का ओर हेमेटाइट, इसको हमने रिड्यूस किया था और वहां पे जो रिड्यूसिंग एजेंट था दैट वाज कार्बन मोनोक्साइड। दोस्तों वहां पे रिड्यूसिंग एजेंट कार्बन मोनोक्साइड होती है, कार्बन नहीं होती है। देखिए जिंक की Metallurgy में कार्बन रिड्यूसिंग एजेंट होता है, लेकिन बच्चों टिन कैसेटराइट ओर और आयरन हेमेटाइट ओर में रिड्यूसिंग एजेंट कार्बन मोनोक्साइड होता है। आपने इस चीज को बहुत क्लियरली अपने नोट्स में लिखा होना चाहिए। सो बच्चों हम लोग इस चीज को कंफर्म कर सकते हैं Ellingham Diagram से। देखिए दोस्तों Ellingham Diagram का हमने एक छोटा सा सेक्शन लेकर के आए हैं आपको समझाने के लिए। यहाँ पे देखिए तीन ग्राफ्स हैं, हमने इनको अलग अलग कलर से मार्क किया है। ये हमारा पर्पल कलर का जो ग्राफ है, बैंगनी कलर का ग्राफ है सीओ से CO2 का, ब्लैक वाला ग्राफ है बच्चों Fe से FeO का, और ग्रीन और रेड वाला ग्राफ है सी से CO का। वो ग्राफ जो नीचे होता है वो ऊपर वाले को रिड्यूस कर देता है, ऐसा हमने पढ़ा हुआ है। दोस्तों कार्बन मोनोक्साइड का ग्राफ Fe से नीचे है। दोस्तों कार्बन मोनोक्साइड का ग्राफ Fe से नीचे है, सो दैट मींस बच्चों कि अप टू दिस टेम्परेचर, दोस्तों that means up to this temperature, in this temperature range, in this temperature range carbon monoxide can easily reduce Fe। इस टेम्परेचर रेंज में बच्चों, इस टेम्परेचर रेंज में हजार केल्विन से पहले, हजार केल्विन से पहले पहले carbon monoxide can easily reduce iron. Carbon monoxide iron के ओर को रिड्यूस कर सकता है, लेकिन इस टेम्परेचर में कार्बन बच्चों, इस टेम्परेचर में कार्बन जो कि ऊपर है वो बच्चों Fe को रिड्यूस नहीं कर पाएगा। सो जिस टेम्परेचर पे आयरन के ओर का रिडक्शन होता है इन जोन ऑफ रिडक्शन, बच्चों जोन ऑफ रिडक्शन में जो टेम्परेचर होता है नियरली 500 से 1000 केल्विन के बीच में होता है। सो 500 से 1000 केल्विन के बीच में कार्बन से ज्यादा बेहतर रिड्यूसिंग एजेंट है कार्बन मोनोक्साइड। तो इसीलिए बच्चों आयरन की Metallurgy में carbon monoxide can easily reduce iron, और यही बच्चों होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये यहाँ पे फंडा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इस तरीके से पूरा का पूरा अब ये Ellingham Diagram का बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड ग्राफ है, और हमने इसीलिए बच्चों शुरुआत में आपको ये ग्राफ दिखाया नहीं था क्योंकि आप बच्चों इस ग्राफ को देख करके डर जाते। लेकिन अब जब हमने पूरा Ellingham Diagram बहुत अच्छे से आराम आराम से पढ़ लिया है, सो आई होप अब आपको कोई इसमें डरा नहीं सकता है। आप आराम से बच्चों इस चीज को अप्लाई कर सकते हैं और अप्लाई करके पहचान सकते हैं किस ओर को कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट रिड्यूस कर सकता है। ठीक है, सो आई होप सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी Ellingham Diagram की। आप इसको एनसीईआरटी में रीड करके समझ सकते हैं, और जो एनसीईआरटी का एक सॉल्ड एग्जाम्पल है वो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा कि magnesium can easily reduce aluminium.
ठीक है, ये सारी चीजें अब आप समझ सकते हैं। I once again want to repeat the conclusion कि जो Ellingham Diagram में जो नीचे वाला बंदा होता है वो ऊपर वाले बंदे को रिड्यूस कर सकता है। ठीक है, ये चीज समझिएगा। और Ellingham Diagram में डेल्टा जी वर्सेस टेम्परेचर का ग्राफ होता है। ये ग्राफ सेकेंड क्वाड्रेंट में होता है क्योंकि डेल्टा जी सारे नेगेटिव दिए हुए हैं। ठीक है, तो ये चीज है। अब चलिए दोस्तों, Ellingham Diagram की एक छोटी सी चीज है जो मैं चाहता हूं बच्चों आपको बता दूं, so that competitive exam specially JEE advance में कभी अगर आपको उस तरह का ट्रैप दिया जाए तो आप उसके लिए अलर्ट रहें। देखिए दोस्तों, Ellingham Diagram में जो यूनिट होती है ना, उस पर थोड़ा सा ध्यान रखना। बच्चों Ellingham Diagram में जो यूनिट होती है ना, उस पर बेटा थोड़ा सा ध्यान रखना। दोस्तों Ellingham Diagram की यूनिट होती है delta G kilojoule per mole. यहां पे ये जो पर मोल होता है ना, ये पर मोल ऑफ रिएजेंट नहीं होता है, ये मोल होता है per mole of reaction. So this is per mole of reaction. ये बच्चों किसके लिए होता है? पर मोल ऑफ रिएक्शन के लिए होता है। मतलब जो रिएक्शन आपको दी हुई है उस रिएक्शन को वन मोल टाइम करने में इतना डेल्टा जी लगेगा। ठीक है, जो रिएक्शन आपको दी हुई है उस रिएक्शन को वन मोल बार करने में डेल्टा जी इतना लगेगा। सो देखिए दोस्तों, एग्जाम में मैं इस चीज के लिए डरता हूं कि कहीं बच्चों आप लोग ये गलती ना कर दें। ठीक है, मैं बच्चों इस चीज के लिए डरता हूं कि कहीं आप लोग इस चीज में गलती ना कर दें। देखिए दोस्तों, लेट से बच्चों देखिए, लेट से हम लोग एल्यूमिनियम की रिडक्शन कर रहे हैं। ठीक है, लेट से बच्चों हम लोग एल्यूमिनियम की रिडक्शन कर रहे हैं बाय यूजिंग एमजी। ठीक है, ठीक है, अब इसको हमने भाई बैलेंस करना होगा। सो एल्यूमिनियम छह, यस बच्चों, ये हो गई सारी की सारी रिएक्शन बैलेंस। ठीक है दोस्तों, हम लोग लेट से एल्यूमिना की रिडक्शन कर रहे हैं एमजी के द्वारा। ठीक है, अब बच्चों लेट से बच्चों लेट से आप लोग Ellingham Diagram में आपको डेल्टा जी दिया हुआ है। बच्चों लेट से आपको Ellingham Diagram में डेल्टा जी दिया हुआ है इस रिएक्शन का। किस रिएक्शन का आपको डेल्टा जी दिया हुआ है? इसका Al2O3। ठीक है, Al2O3 बच्चों लेट से आपको इस रिएक्शन का डेल्टा जी दिया हुआ है, ठीक है दोस्तों, लेट से आपको इस रिएक्शन का डेल्टा जी दिया हुआ है इतना। बच्चों लेट से इस रिएक्शन का डेल्टा जी है माइनस हंड्रेड, ठीक है, और लेट से एम जी का भी आपको डेल्टा जी दिया हुआ है, और बेटा इसका बच्चों लेट से डेल्टा जी है माइनस वन फिफ्टी। सो बच्चों सिर्फ और सिर्फ इस छोटी सी चीज के लिए आपको अलर्ट रहना है। किसके लिए? कि भाई delta G extensive thermodynamic variable होता है। बच्चों delta G extensive thermodynamic variable होता है। बच्चों यहाँ पे डेल्टा जी आपको जो दिया हुआ है वो minus hundred kilo joule per mole है, minus hundred kilo joule per mole है, मतलब इस रिएक्शन का वन मोल आपने यूज करना है, एल्यूमिनियम नहीं एक मोल, इस रिएक्शन को वन मोल वाले लेना है। इस पूरी रिएक्शन को करने में डेल्टा जी इतना होगा और इस रिएक्शन के लिए डेल्टा जी इतना होगा। अब बच्चों लेट से आपको कंफर्म करना है कि ये रिएक्शन होगी या नहीं होगी, तो बच्चों इसको आपने कैसे कंफर्म करोगे? आपने इस रिएक्शन का डेल्टा जी निकालना है दोस्तों, आपने इस रिएक्शन का डेल्टा जी निकालना है। अच्छा बाय the way ये जो वैल्यूज हैं ये मेरी खुद की ली हुई हैं, they are not real values, ठीक है, आपको सिर्फ समझाने के लिए मैंने ये डेटा लिया है। सो मेरे प्यारे बच्चों एक चीज समझिए, हमें इस पर्टिकुलर केस में जैसे थर्मोकेमिस्ट्री में हम लोग करते हैं ना डेल्टा एच के लिए, वैसे ही यहाँ पे करना है, ठीक है। बस नंबर ऑफ मोल्स का बच्चों थोड़ा सा ध्यान रखना। अब देखिए इस रिएक्शन में हमको एल्यूमिनियम कितना चाहिए, टू एल्यूमिनियम चाहिए ना, यहाँ पे कितना एल्यूमिनियम है, फोर बाय थ्री है। So we want two moles of aluminium, so to get two moles of aluminium हम इस रिएक्शन को थ्री बाय टू से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर हम इस रिएक्शन को थ्री बाय टू से मल्टीप्लाई करें तो हमें टू मोल एल्यूमिनियम आ जाएगा। लेकिन अगर आप इस रिएक्शन को थ्री बाय टू करोगे तो डेल्टा जी भी थ्री बाय टू करना मत भूलना, यही ट्रैप हो सकता है आईआईटी जेईई में कि आपको जो डेल्टा जी दिया जाए वो इतने का दिया जाए, बट आपको जो कैलकुलेट करना हो उसमें लेट से कुछ और मोल्स होंगे, तो अगर आपको जितने भी मोल का डेल्टा जी करना है डेल्टा जी को उससे मल्टीप्लाई करना, ये बच्चों बात है, ठीक है। तो चूँकि हमने इस रिएक्शन को थ्री बाई टू से मल्टीप्लाई किया तो डेल्टा जी भी थ्री बाई टू होगा, क्योंकि delta G is an extensive thermodynamic variable. और यहाँ पर हमको एम जी कितना चाहिए, थ्री, तो हम इसको भी थ्री बाई टू करेंगे तो ये थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब बच्चों अगर हम इन दोनों रिएक्शन को ऐड कर दें, अब अगर हम इन दोनों रिएक्शन को ऐड कर दें, कैसे ऐड कर दें, reaction one as it is ले लें एंड रिएक्शन टू, ठीक है। सो अब हमने क्या करना है, हमको A L two O three left में चाहिए, so let's go for two minus one, two minus one करते हैं, टू में से वन को माइनस कर दें। सो अगर हम बेटा टू में से वन को माइनस करेंगे then we will get three M G plus three by two O two, वो कट जाएगा, plus Al2O3, तो हमको दोस्तों ये चीज मिल जाएगी, ठीक है। और इस रिएक्शन का जो डेल्टा जी होगा मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, इस रिएक्शन को जो डेल्टा जी होगा क्या होगा, हम टू माइनस वन करें तो इस रिएक्शन का, रिएक्शन टू का डेल्टा जी कितना होगा, this is minus four fifty minus two twenty five, so this is minus two twenty five, ठीक है। So this value is minus two twenty five and this value is, ये कितना हो गया, ये वैल्यू हो गया माइनस वन फिफ्टी, और हमने चूंकि माइनस किया है तो प्लस वन फिफ्टी, चूंकि हम रिएक्शन वन को सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, चूंकि हम रिएक्शन वन को सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो इसका डेल्टा जी माइनस करेंगे, so minus of minus one fifty plus one fifty हो जाएगा। इसका बच्चों डेल्टा जी आ जा रहा है minus two twenty five plus one fifty minus seventy five आ रहा है डेल्टा जी। सो ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है। सो बेसिकली बच्चों रिएक्शन में जिस नंबर से मल्टीप्लाई करोगे डेल्टा जी उसी नंबर से मल्टीप्लाई होगा। Delta G is an extensive thermodynamic variable. इसी चीज के लिए बस कॉम्पिटेटिव एग्जाम में थोड़ा सा अलर्ट रहना, जेई एडवांस में बस इस चीज के लिए थोड़ा सा अलर्ट रहना कि आपको जो डेल्टा जी दिया है प्लीज उसकी यूनिट के लिए थोड़ा सा तैयार रहना कि वो जो डेल्टा जी है वो क्या है, वो पर मोल ऑफ रिएजेंट है या पर मोल ऑफ रिएक्शन है। सिर्फ इस चीज के लिए अलर्ट रहना। इस चीज में गलती नहीं करोगे तो कोई गलती नहीं होगी। नीचे वाला ऊपर वाले को रिड्यूस करता है, दैट्स द अल्टीमेट कंसेप्ट। और डेल्टा जी जो आपको दिया हुआ है उसकी यूनिट क्या है, पर मोल ऑफ रिएजेंट है या पर मोल ऑफ रिएक्शन है। अगर Ellingham Diagram जैसा दिया है वैसा ही दिया है तो बच्चों Ellingham Diagram में delta G per mole of reaction होता है, उसमें आपने कुछ नहीं करना है, उसमें आपने कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो ये चीज के लिए बच्चों थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, डेल्टा जी की यूनिट के लिए थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बाकी Metallurgy कोई बहुत बड़ा चैप्टर नहीं है, एक छोटा सा कंसेप्ट आएगा। सारे ओर्स आपको रिवाइज करा दिए हैं, सारे मेटलर्जिकल ऑपरेशंस रिवाइज करा दिए हैं, सारी रिफाइनिंग की techniques with example and their principle रटा दी है और Ellingham Diagram भी याद करा दिया है। सारी चीज बच्चों तैयार हो गई है। अब दोस्तों आपका ये Metallurgy चैप्टर पूरी तरह से तैयार हो गया है। So thank you very much बच्चों इस वीडियो को देखने के लिए। बाय बाय, टेक केयर, मिलते हैं अगले चैप्टर में।